Good morning all of you. Welcome to RAJAN ITI YouTube channel. Myself Riya Singh. तो आज फिर से हम बहुत सारे क्वेश्चन के साथ, कुछ नए टॉपिक, नए क्वेश्चन के साथ आज हम स्टार्ट करते हैं fashion designing, sewing technology, dress making के क्वेश्चन। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, सिलाई उधेड़ने के लिए किस उपकरण का प्रयोग होता है? Number first seam ripper, B परकार, सी सुई एंड डी पेन। तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर? सिलाई उधेड़ने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? तो सिम रिपर का करते हैं, ये बात सभी को पता है। हम अगला स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू बढ़ने से पहले हम आप लोग को ये बता दें कि जिन्होंने भी अभी तक हमारी, तो वो हमारी, जिन्होंने भी अभी तक हमारी ऑनलाइन क्लासेस नहीं ज्वाइन की है वो कर सकते हैं। न्यू बैचेस स्टार्ट हो चुकी हैं sewing technology, fashion designing and dress making की, जिसमें कि अच्छे से तैयारी कराई जा रही है, जिसमें कि हंड्रेड परसेंट है कि आप सी आई टी एस एग्ज़ाम को ज़रूर क्वालिफाई कर पाओगे। तो चलिए फिर यहाँ पे जिसको भी ज्वाइन करना है वो इस नंबर पे हमारे कांटेक्ट कर सकता है, nine zero six zero five eight two eight four two. जिसको भी हमारी क्लासेस ज्वाइन करनी है वो इस नंबर पे कांटेक्ट करके हमारी क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू, पैंटों में लेग की शेप देने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? तो हम किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? Number one L scale, number two इंची tape, number three leg shaper and number four D means की चौक। तो हमारा क्या हो जाएगा, हम पैंटों में जो लेग की शेप देने के लिए वो उपकरण यूज करते हैं तो वो हम लेग शेपर का यूज करते हैं। नंबर थ्री स्टार्ट करते हैं हम कि डुप्लेक्स बोर्ड का शेप कैसा होता है। तो नंबर ए गोल, B hole maker, C slip board and D चपटा। तो हमारा जो डुप्लेक्स बोर्ड का शेप होता है वो हमारा कैसा होता है? गोल होता है। हम आगे बढ़ते हैं। एल स्केल का दूसरा नाम क्या है? तो हमारे एल स्केल का दूसरा नाम क्या है? A French curve, B scale, C फुट्टा एंड डी गुनिया। तो हमारा फोर्थ का राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? हमारा डी गुनिया।
आगे बढ़ते हैं हम। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। नंबर फाइव क्वेश्चन, कोटो वे प्रमाणबद्ध शरीर के नाप लेने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? तो नंबर वन हमारा है इंची tape, number B CPG measuring tape, number C धागा एंड नंबर डी फुट्टा। तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे right answer CPG measuring tape. Number six हम आगे बढ़ते हैं। ऊनी कपड़ों पर निशानों के शेड को डार्क करने के लिए क्या प्रयोग करते हैं? तो जो कि ऊनी कपड़ा होता है तो हम क्या मतलब उसकी शेड को डार्क करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो A wax chalk, B tailor chalk, C board chalk and D sketch pen. तो ऊनी कपड़ों पर हम इसलिए वैक्स चौक का कि वो मतलब वो जल्दी मिटे ना, क्योंकि हम टेलर चौक का यूज करते हैं तो वो जल्दी से मिट जाता है। तो हम ऊनी कपड़ों पर निशान के लिए हम वैक्स चौक का यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, ड्राफ्टिंग में आर्म होल व गले की गोलाइयों की शेप के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो ए दर्जी कला curve, B card scale, C French curve and D L scale. तो हम ड्राफ्टिंग में आर्म होल व गले की गोलाई के लिए जो हम यूज करते हैं वो हमारा क्या कहलाता है? हम फ्रेंच कर्व का प्रयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट हम आगे बढ़ते हैं। दस इंच से चौदह इंच तक की कैंची को क्या कहते हैं? तो दस इंच से चौदह इंच तक के कैंची को क्या कहते हैं? Scissors, B shears, C trimming scissor and four D pinking scissor. तो हम क्या कहते हैं, जो हमारा दस से चौदह इंच तक की कैंची होती है वो हमारी क्या होती है? सीयर्स कहलाती है। Number B is right answer. ये हो नहीं पा रहा है, राइट आंसर सी होगा हमारा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, पिनों को एक साथ रखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो पिनों को एक साथ रखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ए कपड़ा, B foam, C pin cushion and D box. तो हमारा पिनों को एक साथ रखने के लिए हमारा पिन कुशन का यूज होता है। Right answer is C. Question number ten, कौन सी सुई आगे से मुड़ती मुड़ी हुई होती है? तो कौन सी सुई होती है जिसका जो आगे का भाग होता है वो मुड़ा हुआ होता है? ये सभी लोग जानते होंगे। ये हमारा क्या है? मशीन की सुई, बी हाथ की सुई, C sewing needle and D pin. तो हमारा जो सुई जो आगे से मुड़ी हुई होती है वो हमारी कैसी होती है? क्रिवल नीडल।
हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, कौन सी प्रेस दस पाउंड से बीस पाउंड तक होती है? तो कौन सी प्रेस होती है? Laundry press, B steam press, C automatic press and D solid press. तो हमारा क्या हो जाएगा इलेवन का right answer laundry press. Number twelve हमारा है, फर वाले कपड़े किस पर प्रेस किए जाते हैं? जो हमारे फर वाले मीन्स कि रोए वाले जो कपड़े होते हैं वो किस पर प्रेस किए जाते हैं? तो ए हमारा क्या है, table, B pressing table and C needle board, D फट्टे। तो हमारा क्या हो जाएगा, फर वाले जो कपड़े होते हैं वो अक्सर हमारे नीडल बोर्ड पे प्रेस किए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन हम आगे बढ़ते हैं, कौन सी प्रेस के तलों में छिद्र होता है? मतलब कि किस प्रेस के मतलब जो तला होता है उसमें कौन से में छेद होता है? तो ए है हमारा बिजली प्रेस, बी साधारण press, C automatic press and D steam press. तो हमारा थर्टीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, steam press. Question number fourteen हम आगे बढ़ते हैं, गरम कपड़ों की तहों पर निशान उतारने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो किसका प्रयोग करते हैं? ए है छोटी कैंची, B bodkin and C thread mark and D chalk. तो हमारा फोर्टीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी थ्रेड मार्क। हम नेक्स्ट क्वेश्चन हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, तो नाप लेने का मुख्य उपकरण कौन सा है? तो हमारे नाप लेने का मुख्य उपकरण कौन सा है? तो सबको यहाँ पे पता होगा, ए है हमारा इंची tape, B scale, C rubber and D फुट्टा। तो हमारे फिफ्टीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, इंची टेप। तो थैंक यू ये वीडियो देखने के लिए आप लोगों से, और ये क्वेश्चन आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एंड ऐसे आगे और भी क्वेश्चंस हम लाते रहेंगे आप लोगों के लिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक ज़रूर कर दीजिए कि ताकि आने वाले वीडियो एंड जो भी क्वेश्चन है वो आपको ज़रूर मिले। Thank you.